हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो हमारी YouTube channel with another new blog. आज हम जा रहे हैं, हम एक हमारी जो आज है चैत्र पूर्णिमा है और आज हम जो माँ का पूजा होती है वहाँ पर हम जा रहे हैं पूजा देखने के लिए। वहाँ पर काफ़ी सारी भीड़ होते हैं, काफ़ी माँ का जो पूजा जो तौर तरीका और चैत मास में पहले था न, जो नवमी थी जो माँ का नवरात्र था और ये जो चैत का पूर्णिमा है और जो माँ का बहुत बड़ा पूजा होता है हमारे यहाँ पर पास में, तो हम वहाँ पर रेडी होकर हम जा रहे हैं। अभी हम पूजा करने के लिए फूल वगैरह जो पूजा की सामान होती है वो लेकर ही जाएँगे पूजा करने के लिए। और यहाँ पर फूल हम तुड़ाई कर रहे हैं और मंदार की फूल माँ का माँ के लिए पूजा लेकिन करने के लिए हम लेकर जा रहे हैं। आधा दूर तक हम चढ़ चुके हैं पहाड़ और भीड़ वगैरह है पहाड़ पर जो लगा रखे हैं सीढ़ी सीढ़ी वगैरह, उधर काफ़ी सारे भीड़ है तो हो रही है, काफ़ी सारी भीड़ है तो उस वजह से ज़्यादातर चल नहीं पा रहे हैं, ज़्यादा धीरे धीरे हो रही है। और इधर देखिए ऊपर ऊपर जितना होगी पेड़ पौधा है और छाया वगैरह कुछ कुछ जगह है, तो उधर हम इधर तो रुकने वाले हैं, का, काफ़ी सारे तंबू वगैरह लगा रखे हैं तो उधर रुकेंगे और फिर चालू होगी से हमारी चालू हो गई है। और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा धूप है, मम्मी को भी काफ़ी सारे पसीना भी आ गया है। उधर हम रुके थे तंबू में, फिर उधर आ गए हैं। बीच बीच में तंबू है तो कुछ रुकने का समय भी मिल रहा है और थोड़ा ही दूर है, हम जाने वाले हैं उधर। फिर मार्बल लगा रखे हैं, अभी हुआ है इसको मार्बल किया गया है और पहले नहीं था, अभी मार्बल किया गया है माँ के दरबार तक। और हम जा रहे हैं, मैं, मेरी माँ और भैया और मेरे कुछ फ्रेंड लोग। और अभी हम माँ के दरबार पर आ गए हैं तो काफ़ी सारी भीड़ वगैरह भी है तो बीच बीच में रुके हुए हैं। और यहाँ पर तंबू है क्योंकि पेड़ नहीं है आसपास तो सभी जगह तंबू रखा है। भीड़ वगैरह है तो कुछ जगह रुकेंगे लोग तो वहाँ पर ठहरेंगे कुछ समय।
और यहाँ पर देखिए कितना सारे मार्बल सभी जगह रखे हैं, लगा दिया है। नहीं तो ये पहाड़ था ऐसी जगह और यहाँ पर puja करने आते थे पहले। अभी तो सुविधा सब किया गया है और फंड वगैरह भी है, तो अच्छा है माँ की puja में और सही काम में लग रहा है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे बहुत लोग भी आ रहे हैं, काम अच्छे से हो गया है तो puja करने के लिए गए हैं। इतना भीड़ है, लाइन लगाना पड़ेगा। करने के बाद हम फिर पानी पीने के लिए जाएंगे, ठंडा पानी उधर दे रहे हैं और फिर जाएं जा रहे हैं। तब भीड़ था, उधर नहीं बोल पाए, काफ़ी सारी भीड़ था तो उधर भीड़ की भी आवाज़ आ रही थी, तो उस वजह से हम बोल नहीं पाए। और भीड़ था, काफ़ी सारी puja अच्छे से हुआ। और इस टाइम काफ़ी सारे लोग आ रहे हैं और जा भी रहे हैं, भीड़ बहुत है और puja करने भी आ रहे हैं। और उधर शिव मंदिर है, तो उधर हम जा रहे हैं puja करने के लिए। तो काफ़ी सारे पहाड़ हैं और यहाँ पर भी लगा पूरे मूर्ति बनाए हैं। अब जो शिव की मंदिर में एक हुआ, ज़्यादातर गर्मी हो रही थी, उधर मार्बल भी लगाया हुआ था, तो धूप के कारण पैर ज़्यादा जलने लगे थे। तो फिर puja करने के बाद आए और हमारे रिलेटिव लोग के साथ हम मिले, उधर जो जा रहे हैं तो हम सारे लोग जा रहे हैं नीचे, फिर उधर यात्रा है और काफ़ी सारे उधर आसपास में झाड़ वगैरह है, पहाड़ के ऊपर हो गए हैं। अभी हम puja देख कर आ गए हैं। तो puja तो होती है, जो यात्रा बोलते हैं हमारे यहाँ पर, उसको ज़्यादातर लंबा होती है, सात आठ बजे तक होता है puja। और काफ़ी सारे भीड़ वगैरह थे और दो साल के बाद हुआ है, तो इस वजह से, नहीं तो होता भी है भीड़। और कई कई जो आसपास के गांव में puja या जो नाटक वगैरह, वो ड्रामा वगैरह वो भी होती है puja होने के बाद। और लंबा प्रोसेसिंग होता है, puja रात तक भी होती है, अभी अभी रात तक भी चला जा चला रहे हैं puja को। आ, मतलब एक डेढ़ बजे तक puja ख़त्म हो जाता है। और फिर जो दर्शन करने के लिए, जो puja करने के लिए आते हैं माँ के पास जो भक्तजन, वो भीड़ के कारण सात आठ बज जाता है। तो हम तो आ गए थे और उतने टाइम ज़्यादातर भीड़ हो गए थे और हमारा puja करके हम सुबह सुबह मतलब दस बजे तक हम गए थे और puja हम करके जल्दी सा, चार, साढ़े चार तक हम आ गए थे घर पर। जो इतना गर्मी हो रही थी रह नहीं पा सकते थे क्योंकि उधर जब puja गए गए थे उधर काफ़ी सारे हाँ हवा जो हवा निकल रही थी, उस वजह से उधर रुकना पड़ा। और काफ़ी सारे जो लोग देते हैं पानी वगैरह, ठंडा पानी, हम उधर पानी पिए भी और काफ़ी लोग भी नीचे पानी दे रहे थे, ठंडा पानी, लस्सी वगैरह जो भी इतना दे रहे थे। और वीडियो में इतना ही था। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.